Hello everyone, Learnaculous Classes के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं JCERT Hindi की पाठ्य पुस्तक Bhasa Manjari कक्षा छः की। इसके पाठ सत्रह, रवि का सुधार। इस चैप्टर के प्रश्न को पहले हम लोग देखेंगे जो कि पृष्ठ संख्या 123 में दी गई है। उसके बाद बारी बारी से हम लोग उत्तर का भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। इसका पहला प्रश्न है, रवि किस प्रकार की शरारतें करता था? इसका दूसरा प्रश्न है, लेखक और उसका भाई रवि से क्यों नाराज रहते थे? इसका तीसरा प्रश्न है, रवि की शरारत से पड़ोसी किस प्रकार परेशान थे? इसका चौथा प्रश्न है, रवि ने श्री सिन्हा के घर की पार्टी का किस प्रकार आनंद उठाया? इसका पांचवा प्रश्न है, रवि शरारती बालक था, लेखक और उसके भाई ने किस प्रकार उसकी शरारतें छुड़वाई? इसका छठा प्रश्न है, रवि को उसकी शरारत का फल क्या मिला? इसका सातवां प्रश्न है, कहानी से आपको क्या संदेश मिलता है? और अंतिम आठवां प्रश्न है, किसी के घर जाने पर रवि की तरह शरारतें नहीं करनी चाहिए क्यों? इस तरह से हम लोग आठों के आठों प्रश्नों का उत्तर को देखेंगे, ठीक है, एक एक करके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, रवि किस प्रकार की शरारतें करता था? इसका उत्तर है, रवि सदैव आसपास गंदगी फैलाते रहता था। वह वैसी शरारतें करता था जिससे प्रभावित व्यक्ति परेशान हो जाए। क्वेश्चन में कहा गया है कि रवि आखिर जो शरारत करता था वो किस प्रकार की शरारतें थी उसकी? तो रवि क्या करता था, वो जो भी गंदगी कूड़ा करकट होता था उसको उड़ेल देता था, इधर उधर गंदगी फैला देता था, जिससे क्या होते थे, दूसरे परेशान हो जाते थे, ठीक है। तो चलिए अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, लेखक और उसका भाई रवि से क्यों नाराज रहते थे? इसका उत्तर है, लेखक और उसके भाई रवि की गंदगी फैलाने और मनोरंजन के लिए किसी को परेशान कर देने की आदत से नाराज रहते थे। दूसरे प्रश्न में ये कहा गया है कि जो इस पाठ के लेखक हैं वो और रवि के भाई दोनों क्यों परेशान रहते थे रवि से? तो रवि से वो लोग इसलिए परेशान रहते थे क्योंकि रवि क्या करता था, वो गंदगी फैलाता था पहला, और दूसरा जो है वो किसी को भी परेशान करता था, चाहे कोई भी हो, सभी को वो क्या करता था, परेशान करता था। इसके इसी आदत से क्या थे, लेखक और उसके भाई दोनों जो है रवि से परेशान थे, ठीक है। चलिए अब दूसरा तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा प्रश्न है, रवि की शरारत से पड़ोसी किस प्रकार परेशान थे? इसका उत्तर है, रवि की शरारत से पड़ोसी काफ़ी परेशान थे। वह उनके आसपास में गंदगी एवं कूड़ा फेंक देता था। रवि करता क्या था, अब उसके जो पड़ोसी थे उनके घर के बगल में, उनके घर के बगल में वो क्या करता था, जितने भी कूड़े करकट होते थे उसको फैला देता था, जिससे क्या हो जाते थे, पड़ोसी परेशान हो जाते थे, ठीक है। चौथा प्रश्न देखते हैं। इसका चौथा प्रश्न है, रवि ने श्री सिन्हा के घर की पार्टी का किस प्रकार आनंद उठाया? इसका उत्तर है, रवि ने अच्छे खाने का स्वाद लिया, चॉकलेट खाया, उपहार प्राप्त किया। इस प्रकार हर तरह से उसने सिन्हा जी के घर की पार्टी का आनंद उठाया। कहा जा रहा है कि रवि ने जो श्री सिन्हा जी के घर के घर में पार्टी दी गई थी तो उसने क्या क्या किया, किस प्रकार वो उसने मज़े किए। तो इसका उत्तर है, रवि ने क्या किया, स्वादिष्ट खाना खाया, चॉकलेट खाया, उसे गिफ्ट भी दिया गया। इस तरह से क्या किया, उसने पार्टी का आनंद उठाया। ठीक है, चलिए अब पांचवा प्रश्न करते हैं। रवि शरारती बालक था, लेखक और उसके भाई ने किस प्रकार उसकी शरारतें छुड़वाई? इसका उत्तर है, रवि की शरारत को छुड़ाने के लिए लेखक और उसके भाई ने वही सब कुछ किया जो रवि दूसरों को परेशान करने के लिए करता था। ऐसा करने से उसकी शरारत की आदत पूर्ण रूप से सुधर गई। लेखक और उसके भाई ने क्या किया, उन दोनों ने ठान लिया कि नहीं, रवि जो दूसरों के साथ करता है, रवि तभी सुधरेगा जब उसके साथ वो चीज़ हो और वो भी महसूस करे कि दूसरे को परेशान करने का या कूड़ा करकट फैलाने का परिणाम होता क्या है। ठीक है, इसलिए लेखक और उसके भाई ने क्या किया, वही सब किया जो रवि दूसरों के साथ करता था। इसलिए जो है रवि जो है इसी तरह जो है धीरे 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 क्या हुई, उसकी आदत सुधरी कि नहीं, दूसरे को परेशान नहीं करना चाहिए। ठीक है, चलिए अब छठा प्रश्न देखते हैं। इसका छठा प्रश्न है, रवि को उसकी शरारत का फल क्या मिला? इसका उत्तर है, रवि को उसकी शरारत का फल यह मिला कि जब उसके कपड़े पर चॉकलेट चिपककर गंदे हो गए, तब वह खींच कर दूसरों को कोसने लगा। तब वह समझ पाया कि मैं भी किसी को कष्ट देता हूँ। यह सोचकर रवि ने शरारत करना छोड़ दिया। हुआ क्या कि एक दिन रवि के साथ क्या हुआ था कि उसके कपड़े पे चॉकलेट लग गए और वो काफ़ी परेशान हो गया उस वजह से कि नहीं मेरे कपड़े पे गंदे हो गए, चॉकलेट लग गए। तब वह जो है क्या करा, दूसरे को जो है कोसने लगा कि पता नहीं किसने चॉकलेट लगा दिया। फिर उसे ये भी एहसास हुआ कि कहीं ना कहीं इसके लिए मैं भी जिम्मेवार हूँ, मैं भी तो दूसरे को इसी तरह परेशान करता था। ठीक है, तब वो उसको क्या हुआ, ये समझ में आया कि दूसरे को कष्ट देना जो है वो कितनी बुरी बात है। इस तरह वो क्या हुआ, सुधर गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कहानी से आपको क्या संदेश मिलता है? कहा जा रहा है ये जो कहानी है रवि का सुधार, इससे जो है क्या संदेश मिलता है हमें? इसका उत्तर है, इस कहानी से हमें यह संदेश मिलता है कि हमारे जीवन में साफ सफाई और स्वच्छता बहुत आवश्यक है। देर सवेरे हमें यह बात समझना ही पड़ेगा। इस पाठ में हमने एक ऐसे ही बालक के बारे में पढ़ा है जिसे कूड़ा करकट बिखेरने में मज़ा आता था। अंत में उसे अपनी करनी का फल मिल गया और वह सुधर गया। कहा जा रहा है कि इस कहानी से हमें यह संदेश मिलता है कि हमें सबसे पहले ये ज्ञात होता है कि नहीं, साफ़ सफाई रखना जो है वो बहुत ही आवश्यक है, उसके क्या लाभ हैं ये भी पता चलता है। फिर जो है एक इसमें एक बालक रवि के बारे में चर्चा की गई है, वो क्या करता है, इधर उधर कूड़ा कटकट फैलाता है। एक दिन वो सब कुछ उसके साथ हो जाता है वो जो दूसरों के साथ करता है। इस तरह क्या होता है कि वह जो है समझ पाता है कि नहीं, दूसरे को परेशान या कूड़ा करकट फैलाने से जो है वो कितना नुकसान होता है, ठीक है। इस तरह वो क्या होता है, फाइनली वो सुधर जाता है, ठीक है। जब वो सुधर जाता है, उसको अपनी करने का फल मिलता है, जब वो सुधर जाता है तब जो है क्या होता है, फाइनली उसे पता चलता है कि नहीं, अब ऐसा नहीं करना चाहिए। तो इस पाठ से हमें यही संदेश मिलता है कि नहीं, दूसरों को पहला तो दूसरों को परेशान भी नहीं करना चाहिए, गंदगी नहीं फैलाना चाहिए, साफ़ सफाई रखनी चाहिए, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। किसी के घर जाने पर रवि की तरह शरारतें नहीं करनी चाहिए, क्यों? इसका उत्तर है, किसी के घर जाने पर रवि की तरह शरारतें नहीं करनी चाहिए क्योंकि सबसे पहले तो यह बुरी आदत है और दूसरी बात, शरारत करने से सामने वाला व्यक्ति परेशान हो जाता है तथा हमें बुरा भला सुनने को भी मिल सकता है। कहा जा रहा है प्रश्न में कि यदि हम किसी का घर जाते हैं तो रवि की तरह जो है वो बदमाशियाँ या शरारतें नहीं करनी चाहिए, आखिर क्या कारण है? तो सीधी सी बात है, किसी के घर जाने पर जो है रवि की तरह शरारतें नहीं करनी चाहिए। रवि की जो आदतें थी वो कैसी थी, वो बुरी आदतों में आती है। उसी तरह हम लोग भी यदि वैसी शरारतें करेंगे तो हमारी भी आदतें किस में शामिल हो जाएंगी, बुरी आदतों में शामिल हो जाएगी। और दूसरी बात क्या, शरारत करने से क्या होता है, जिसके यहाँ हम जाते हैं मतलब सामने जो व्यक्ति होता है वो क्या होता है, पूर्णतः वो परेशान हो जाता है, ठीक है। और उससे क्या होता है, कभी-कभी हो सकता है व्यक्ति यदि ना नहीं यदि उस चीज़ को स्वीकार कर पाए आपकी बदमाशियों को, तो उससे क्या होगा, हमें बुरा भला सुनने को भी मिल सकता है, ठीक है। इसलिए रवि की तरह तरह जो है कहीं भी जाने पर शरारतें नहीं करनी चाहिए, ठीक है। चलिए, तो इसी तरह हम लोग इस इस चैप्टर का रवि का सुधार जो था, इसके आठ प्रश्नोत्तर को हम लोगों ने पूरा किया। उम्मीद है आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो को पॉज करके आप लोग इस सारे क्वेश्चन आंसर को लिख लीजिएगा अपनी उत्तर पुस्तिका में, ठीक है। और इसे याद भी कर लीजिएगा ताकि आप एग्जामिनेशन में अच्छे तरीके से लिख पाएँ, ठीक है। चलिए, तो वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।